गणसर बाणी की ओर जैसा की कर सुन रहे थे हम और आप गणसर बाणी में मूल पद उत्तर पद आदिका अच्ट्य साथना दिका बनन इच्छाई भनते ये भगवन मैं इच्छा करता हुआ दिक तो सबसे पहले पद आया है नमोकार पदे और अंत्र में पद आया है मिच्छा में दुकरम ध्यान में रखें तो मिच्छा में दुकरम का आर्थ क्या है इस बात को हमें और आपको ध्यान में रखना है मिठ्चा में दुक्रम मेरा दुस्क्रत संस्क्रत भासा में है मिठ्चा में दुस्क्रतम हे भगन मेरा दुस्क्रत मिठ्चा हो यानि उसका फ़ला में न भोग न पड़े और मेरे से जोगी दोस हुआ है दोस छे परकार के बताय से आपने लिखा होगा ध्यान दिया होगा फिर िश्याप ध्यान दे अतिक्रम बैतिक्रम अतिचार अनाचार आभोग अनाभोग छे प्रकार से दोस्त डगते हैं, इन दोसों के लक्षन मैंने आपको सुनाए हैं, पर्दिकाण करंताई तरही की आधार से, ठीका की आधार से, श्री प्रभाचंद्राचारी की ठीका की आधार से, आप ज्यान में रखें, इनके निवी से जो दोस्त होते हैं, उनका फल हमें न भोगना पड़े और वो कर्म निर्जिर्ण हो जाए जड़ जाए आपकी किर्पा प्रशास से तो ये मिच्छा में दुसक्रत मिच्छा हो यानि समाप्त हो जाए दूर हो जाए आपकी किर्पा प्रशास से तो ये एक प्रकार से आलोचना गरहा निंदादी करके अपने दो अनाधी निढान साश्वत आ стор अनाधी निजान साश्वत महामंत्र , नमोकार्मंत्र और चत्तारी मंगलपाद। तो 那 170 अ only पर में अरहंत पद में सिद्वड में और आीरीप आचारीपत , अपाध्याय पद मग और साथु पद यह 5 पद那么 मुकारमंद में आते हैं, पुना से मंगलपद, लोगोत्तमपद और सरनपद, ध्यान में रखें आप, यह मैं पुनरावर्ति कर रही हूं, पुना आपको सुना रही हूं मूल में, इसे मैं सुना चुकी हूं, एक बार आपके लिए पुना, उसी पर प्रकाश डाल नहीं हूं कि मंगलपद, लोगोत्तमपद और सरनपद, इससे यह इसपर्ष हो जाता है, कि चत्तारी मंगलपाड भी किनी के दारा बनाया हूँ नहीं है, अब आप ध्यान में रखें सामाईपद, सामाईपद में तरकाश देवबंदरा, तरकाश में देवबंदरा विधिवत की जात चैत भक्ति पंजी गुरु भक्ति पूरवक्त, उसकी पूरी विधी है, कई बार आपको कराय जा चुका है, उसमें चैत भक्ति पंजी गुरु भक्ति आजी आती है, ये क्रिया कराब में हस्त लिखित गुर्का आजी के आधार से क्रिया कराब छपा था, बहुत पुराना इसकी पुरी विदी है और कई एक बार मैंने सभ़ा में सामभी विदी यादी शिखाई भी है पढ़ाई है आप ध्यान में रखे है इस पुर्षक को मंगा करके इसी के अनुसार जो सामाईक होती है देव बंदना पूरक यानि पहले उसमें परिक्माई भंते पढ़कर एरा पसुद्धी करते हैं आलोचना करते हैं पुनस्य सामाईक के प्रतिग्या करके सिध्धम संपुर्भगार समाधी पढ़करके कमामी सब जिवानामादी पढ़करके और फिर चैज़्ध भक्ति और पंज़्गुर्भक्ति में करती कर्म बिधी करते हैं जिसमें बारा आवर्त, चार सिर्वनती और दो प्रणाम पूरकर्दी कर्म बिधी होती हैं ऐसा है सामाईक पद सम्ता भावजर्ण करना और इसतोपद जो है आपने भ़रत थेखर के पेख़ा है ये बनाई हुई इस्तुती है और गौतम सामी की दौरा रची था इसा मेरा सरिधान और विश्वास है उसे मजविंचो बंदे क्योंकि करती कर्म बिधी थिरिकौतम स्वामी के परिदिकोर पार्ट में आती है अधाइज दी दोस्वांग देशु आदिक धामेक दंड़क पार्ट और उसे मज्यम्ट बंदे आदिक तोस्वामी हम जिन्वरे ये तोस्वामी पार्ट आता है शट्खंडा कम ग्रंत में भी इसके बारे में प्रकाष डाला हुआ है कर्टी कर्म बिजी नाम से मैंने एक छोटी सी पुस्तक संकलित की है को उसका भी आप मंगा कर देखेंगे तो उससे भी आपको इस पष्ट होगा तो यहां तो आप मुख्य रूप से परिक्षा में आपके इसे नहीं दिया जाएगा चोटा ही दिया जाएगा तो अभी तीर्थंकर पद, बंदन पद, बंदना, तिरकाष देव बंदना आदिक, गुरु बंदना आदिक और प्रतिकमाण, प्रत्याख्यान, कायुसर्द, यह सब साध्यों की क्रियाएं हैं और मुख्य रूप से स्रावकों के लिए कहा है, कि देव पूजा बिना सर्वा, दूरा स्रामाइक की क्रिया देव पूजा के बिना स्रामाइक क्रिया स्रावकों की दूर है अर्सा श्रावकों को देवपूजा पूरग, अफसेक पूरग, अफसेक पूरग, अफसेक पूरग जो बहगवान की पूजा होती है, वही उनकी सामय विधि है, उसमें भी चार भक्तिες आती है, लगू सिद भक्ती, लगू चैजित भक्ती, लगू dependency, सांती भक्ती आ दिए, तो यह सब इधी कई बार हस्तनापुर से पुस्कों में प्रकासित है और मैंने कई बार इन पर सिख्षण सीर पर सिख्षण सीर भी रखे हैं आप लोगों को सिखाया भी गया है आगे वताया जा सकेगा तो आप इस तूर रूप से याद करें आप शीही पदे निसीही पदे मंदिल में प्रियोष करते ही निसीही निसीही बोलना निकलते हुए और सही बोलना आदिक ये क्रियाए साधू के लिए तो अपनी वसतका से निकलते है बाहर जाते आते और सही निसीही का प्रियोग करना होता है आदिक तो ये जो है मैंने पुन्रा विर्थिय करके आपको पुपना सुनाया है, ये पाठ आप याद करें, संख्षेव में समझें, गौतम स्वामी के मुख से निकलिबानी का अध्यन करते हुए, असंख्यात गुनत स्रेण जिरू से कर्मों की निजरा और महान पुनिका संख्य करते हुए, अपने ज्याना वरण के छेवस्वम का व् करते रहें, यही प्रेणना मंगल आशिर्वाद